तर दोस्तों मैं रिना आपके अपने चैनल लीना किचेन रस्पी हम लोग से स्वागत करती हूँ तो आज हम जानेंगे कि जो उत्पना एका देशी हैं चुकि कल है यानि 20 नौमबर 2022 को तो एका देशी व्रत के दोरान काफी लोग भलार करते हैं तो भलार में मुंफरली खा स करते हैं या नहीं खा सकते हैं किस तरह से खानी है इस वीडियो में आपको दी आजएगी तो आज हम जानेंगे कि उपास के दोरान काफी काफी लोग होते हैं जो मुंफरली के दाने और फल्यों को सर्दियों के मौसम से जोड कर देखा जाता है क्योंकि ठंड में लोग उबली या भुनी हुई मुंख़ली का नाशा करते हैं लेकिन विंटर डाइट का अहम हिसा रखने वाली मुंख़ली बाकी दोनों सीजन्स में से भारतियों के ख्यार लगती है स्वाद का लेकिन व्रत उपवास और त्योहारों में ड्राइफूर्स और नर्स के साथ साथ मुंख़ली के दानों का सेवन भी बहुत अधिक होता है मुंख़ली के दानों का पावडर साबुदाने की खिचिडी की लजज़त बढ़ाता है वही इन स्वादिष्ट बीजों को भून कर गजग चिक्की पट्टी और लड़ू और मीठे पक्वान किये जाते हैं यह सब भी मिठाईयां प्रैसाद में चड़ाने के अलावा व्रत या उपास के दोरान खाई भी जाती हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि उपास के दोरान मुंख़ली के सेवन से आपको क्या-क्या फायदे हो सकते हैं और आप व्रत के दोरान किस तरह की मुंख से एकादर्शिया मानी जाती है उसमें उत्पन्ना एकादर्शि को सबसे ज़्यादा खास माना जाता है यह माक्षिस माज की क्रेश्न पक्ष की एकादर्शितिति को आती है तो इस साल यह 20 नौंबर 2022 को है यानि कि कल तो ब्रत और उपास के दोरा मुंख़ली के सेवन के यह शाकारी डाइट में शामिल करने के लिहाद से भी एक आदर्श फूड है मुंख़ली के सेवन से जो एकादर्शि व्रत उपास नवरात्र जैसे व्रत उपास के समय और और हेल्थ को कई तरह से लाब पहुचाता है लेकिन किस तरह से यह आपको फाइदा दे सकती मैं आ योग में करें जो बाजार से लाइवी मूफली आती है वो सही नहीं आती है क्रेपिया करके उसका यूज बिल्कुल भी ना करें बाजार का कोई भी प्रोडेक्ट आता है वो सही नहीं आता इससे अच्छा तो आप घर बे बनाएवे फलो का जूस पी सकते हैं फूट खा सक सकते हैं और ड्राइफूट खा सकते वो ज्यादा बटर रहता है जैसा कि व्रत और उपास के समय लोग कम मात्रों में भूजन खाते हैं इस वजह से उन्हें कई बार कमजोरी महसूस होने रगती और एका दशी का व्रत तो दश्मी तिथी से लेकर दशी तक चलता है तो ऐसे म अजिसने में मुखळी खाने से व्रत करने वाले विक्ति को energy मिलती है मुखळी में protein की मातरा अधिक होती है जिस मुखळी क्हाने से पेट भरताव energy यह तुरंस मिलती है मिड बॉर्णिंग स्नेक किया शाम को चाय के साथ उबली हुई बुनी हुई मूफली के दाने भी खा सकते हैं इसने रात में भूजन से पहले आपको भूख नहीं लगेगी और पेट से जुड़ी हुई समझ जैं जैसे पेट की ग्यास और ब्लॉटीन में बशने में भी मदद करेगी साथ ही साथ मूफली का प्रयोग काफी चीजों में किया जाता अगर आपको खून की कमी है तो मूफली आपको एनिमिया से भी बचाती है इसलिए आपको जैसे ब्रत उपास करते हैं काफी लोगों को बीम चीजोर रहता है तो हम क्या नमक का यूज कर सकते हैं तो मैं उनको सभी को यह जवाब देती हुआ कि जिनको भी प्रॉब्लम रहती है वो सेंदा नमक कर सकते हैं लेकिन जो व्रत की सही परिबाश्यक्ति ये उपवास की वो मैंने एक वीडियो में आपको सही धंग से बता रखा है तो मुंखवली के नियमे सेवन से रक्त की कमी नहीं होती इससे शक्ती मिलती शरी का पोशण होता इसी तरह व्रत करने वाले लोगों को मुंखवली खाने से उन्हें दिन भर की शक्ती मिलती भूकी भज़े से चकर आने या कमजोरी महसूस कर करने जैसी समझताय भी नहीं होती है कॉंसे प्रेशन की परेशानी जिनको उनको भी इन सब चीजों से जिनको पेड़ से संबंदी जुड़ी परेशानियां वो मुंखवली खाने से भी सही हो सकती है उपवास के नियमों का पालन करती है कई बार लोगों को खाने पीने में के देर हो जाती है जिससे की काफी लोगों को पेड़ दर्ट कॉंस्ठिपेक्शन और से दी जैसी परेशानिया हो जाती है जिनकी सम्भावणा कम करता है मुँखली अब सबसे ज्यादा फाहीं बेटर रहती है तो आम मुझंफली को प्रियोग में ले सकते हैं काफी जैसे उम्र के साथ अगर आपको काफी लोग जो रद महीला होती जैसे जिनकी 40 से 50 अबाउट जिनकी एज होती है वो लोग मतलब जैसे आधात्मिक तोर से जूट जाती है तो एकादेशी का व्रैद वो अवश्य करती है ये नेचुरली बात है काफी लोग काफी महीला है मतलब 20 से 30 अबाउट में नहीं करती है लेकिन जो 30 से 50 के अबाउट में काफी महीला एकादेशी का उपास करती है तो उम्र बढ़ने के साथी चेहरे के लिए भी काफी जादा फाइदेबन है और साथी साथ मूंपली जिहां एक एंटी एजिटिक फूड है जिसका मतलब भू पर की निशान देर तक नहीं दिखाई देते हैं साथी साथ ये हडियों को भी मजबूत करती है स्ट्रॉंग बॉंस के लिए आपशा कैल्चियम और विटामिन का भी जो किया जाता है खासकर 35 स्वाज के बाद जब महीलाओं की हडिया कमज़ोर होनी लगती है तो उन्हें रेगुलर तोर पे मुफली का सेवन करना चाहिए जिनको बदंदार हड्यों की प्रॉब्लम रहती है उनको ये सब चीजों से काफी ज्यादा फाइदा मिलता है तो आज मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि मुफली का आप एकादेशी के ब्रत में किस तरह से सेवन क कर सकते हैं और मुफली का प्रियोग कौन से वाली मुफली का प्रियोग आप कर सकते हैं क्योंकि काफी लोग होते हैं जो बजार से लाकर मुफली एक वह बहुत चलती हमारे या पर जो क्या बोलते हैं उसको वह भी खाते हैं तो लेकिन जो मैं आपको सही बताती हूँ बज तो मैं आपको यही सझेड़ करूँ looking जो भी आप व्रत या उक वास करते हैं उसके दोरान घर के सामानों के प्रियोग करें फृट होता है यह मुफली जो की जो छिल्के वाली मुफली उसका प्रियोग आपको करना चाहिए नमक यूग तो जो मुफली आती है उसका आदेशी के अलाव नवरात्य का भी काफ़ी लोग उरायत करते हैं तो उनको आप जारू सजेस्ट करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल एकम प्रेस करें हरे किश्णा